नमस्कार दोस्तों, DEFENCE SHOW में आपका स्वागत है। तो दुनिया का पहला ब्रह्मोस बेस जो कि भारत के बाहर है वो बनकर तैयार हो चुका है। जी हां, आपको बताऊंगा कि कैसे चीन ने ब्रह्मोस मिसाइल के पीछे जब चीन पड़ गया था उसके बाद क्या हुआ है, और इसके अलावा भारत LAC पे भारत के डिफेंस सिस्टम को लेकर एक बहुत बड़ा काम करने जा रहा है। सारी खबर आपको दूंगा, वीडियो में बने रहो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, हम ऐसी खबर आपके लिए लाते रहते हैं। तो देखो दोस्तों, सबसे पहले ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में आप जानते ही हैं। देखो, दुनिया भर में टॉप नंबर की मिसाइल्स में इसका नाम आता है, सबसे तेज क्रूज मिसाइल इसे माना जाता है। हां, सारी मिसाइलों में सबसे तेज है ऐसा नहीं है, लेकिन क्रूज मिसाइल्स में इसे सबसे तेज कहा जाता है और सबसे घातक भी इसे माना जाता है। गूगल पे भी आप सर्च करोगे तो यही आएगी। वैसे सबसे तेज मिसाइल्स अगर आप देखो ओवरऑल तो रशिया के पास बहुत सी मिसाइल्स हैं, लेकिन भारत के लिए यह अच्छी बात है कि हमने ब्रह्मोस में मेजोरिटी पार्टनरशिप रख ली है और जिसका फायदा भी आज हमें देखने को मिल रहा है। जहां भी हम एक्सपोर्ट करना चाहते हैं वहां पर अमेरिका के सैंक्शंस का खतरा अभी तक नहीं आया है। जी हां, एक बहुत बढ़िया खबर और निकल कर आ रही है, ब्रह्मोस ने लगभग तिरासी परसेंट स्वदेशीकरण है वो अचीव कर लिया है। इसका मतलब यह है, देखो ब्रह्मोस के जो पार्ट्स है ना, उसमें जो छोटे मोटे कंपोनेंट्स है, छोटे से लेकर बड़े तक, उसमें से टोटल तिरासी परसेंट जो कंपोनेंट्स है वो स्वदेशी रूप से बनाए गए हैं, भारत में ही बनाए गए हैं। तो ये काफी अच्छी बात है भारत के लिए। अब बताता हूं कि नया बेस कहां पे तैयार हुआ है, क्या तैयार हुआ है। देखो, भारत ने तो तैनात कर ही रखी है ब्रह्मोस, लेकिन भारत के बाहर पहली बार किसी देश ने ना सिर्फ ब्रह्मोस को तैनात करा है बल्कि चीन के खिलाफ खास तैनाती करी है। जी हां, और इसका डर चीन को इतना ज्यादा सता रहा था ना कि जब हम इस देश को ब्रह्मोस दे रहे थे, जिस दिन डिलीवरी हो रही थी उस दिन चीन के जो ड्रोन्स हैं उन सब की निगाहें यहां पर बनी हुई थी। जी हां, चीन के ड्रोन्स यहां पर पीछा करते हुए आए थे, मैंने आपको खबर भी दी थी उस समय। और मैं यहां पर बात कर रहा हूं फिलीपींस की। जी हां, कुछ ही समय पहले हमने डिलीवरी दी है फिलीपींस को, याद होगा आपको। और उस समय चीन इतना डर गया था कि इन्होंने जो डिलीवरी चल रही थी इस पर निगरानी के लिए बहुत सारे ड्रोन्स यहां पर भेज दिए थे। अब क्या हुआ है कि फिलीपींस ने एक पूरा का पूरा बेस बनाकर तैयार कर दिया है जो कि सीधा चीन की तरफ फेसिंग है। जी हां, इंटरनेशनल मीडिया में यह बहुत रिपोर्ट किया जा रहा है। देखो, ये भारत के बाहर दुनिया का पहला डेडिकेटेड ब्रह्मोस बेस है। फिलीपींस ने हमसे अच्छी खासी मात्रा में ब्रह्मोस खरीदी हुई है, तो पहला बेस इन्होंने बनाकर तैयार कर लिया है और जहां पर तैनात हो चुकी है इनकी ब्रह्मोस। चीन के साथ इनके टेंशन लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं, तो ऐसे में बढ़िया काम कर रहे हैं ये लोग। अब बात करी जाए LAC पर आखिर भारत कर क्या रहा है इसकी, तो देखो कुछ ही समय पहले मैंने आपको बताया था very short range air defence system के बारे में। जी हां, ये कंधे पर रखकर चलाए जाने वाला एक अच्छा खासा पच्चीस तीस किलोमीटर की रेंज है, एक डिफेंस सिस्टम है ये, और इसको आप कहीं भी यूज कर सकते हो। हमारे जवान जो है अपने कंधे पर रखकर इसे चला सकते हैं, बड़े बड़े एयरक्राफ्ट तक इससे मारकर गिराए जा सकते हैं। तो क्या हुआ है ना, भारत ने स्वदेशी रूप से यह बनाकर तैयार कर लिया था, मैंने आपको पहले ही खबर दे दी थी। लेकिन अभी क्या हो रहा है, अब इसको ले जाया जा रहा है LAC पर। जी हां, अभी सेना को ही नहीं मिल रहा है बल्कि सेना को हाई एल्टीट्यूड पे टेस्ट कराए जाएंगे इसके। जी हां, लद्दाख जैसी ऊंचाई पर ये कैसा परफॉर्म करेगा, जहां पर बड़ी बड़ी चट्टाने हैं, क्या इसमें कुछ बदलाव करने पड़ेंगे, क्या और कुछ एडिशन किया जा सकता है, ये सब टेस्ट करने के लिए जल्दी ही भारत इसका टेस्ट करने जा रहा है हाई एल्टीट्यूड पर, और साथ ही साथ आर्मी को भी इसका डेमोन्स्ट्रेशन मिल जाएगा यहां पर। तो काफी बढ़िया काम हो रहा है। बाकी आप बताओ, आप क्या कहना चाहोगे ब्रह्मोस का जो बेस बन चुका है फिलीपींस में इसके बारे में, और भारत जो हाई एल्टीट्यूड टेस्ट करने जा रहा है इस वेपन का, इसके बारे में आप क्या सोचते हो, comment सेक्शन में लिखो। और ऐसी ही खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। जय हिंद, वंदे मातरम।